राम नाम सत्य है क्यों कहा जाता है? हमारे हिंदु धर्म में राम नाम सत्य है का विशेश महत्व बताया गया है. कहते हैं, इस नाम का तीन बार जब करने का फल एक हजार बार किसी भगवान का नाम लेने के बराबर बताया गया है. अंतिम संसकार के समय जब शव को ले जाया जाता है तब राम नाम सत्य है बोलते हैं जबकि किसी खुशी के समय इन चार शब्दों को नहीं बोले जाते तब हर किसी के मन में यह सवाल उठता है कि किसी की मृत्यू के पश्चात ही क्यों इन शब्दों का उच्चारण होता है तो आए इसे समझते हैं नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है एसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करे राम नाम बोलने से क्या होता है जब अंतिन संसकार के लिए ले जाते समय राम का नाम लिया जाता है यह शब्द जिसकी मृत्यू हो गई है उसके शब के साथ चल रहे सब रिष्टेदार और परिजनों को यह ज्यात करवाना होता है कि जब किसी की मृत्यू होती है तब वह कुछ अपने साथ नहीं ले जाता व्यक्ति अकेला आता है और अकेला ही जाता है शरीर नश्वर है और आत्मा इस जीवन चक्र से मुक्थ होकर संसार की मोह बंधन से मुक्थ हो गई है तो अब इस मृत्य शरीर का कोई अर्थ नहीं है और केवल एक राम का नाम ही है जो सत्य है इस राम नाम के जब से यह अहसास होता है कि वह व्यक्ति इस संसार से चला गया है। राम नाम क्यों? जब व्यक्ति चला जाता है तब उसके सनहीजन बहुत दुखी होते हैं। इस अटल मृत्यू की वेदना को वह सहन नहीं कर पाते उस समय जब इस राम नाम का जाप करने से उनको उस दुहक को सहने की शक्ती मिलती है उनकी यह वेदना कम होकर उन्हें मानसिक शांती मिलती है जब घर के किसी बुजुर्ग की मृत्यू होती है तब घर के सारे उनके रिष्टेदार पैसों के बटवारे के पीछे लग जाते हैं और फिर संबंधों में कडवाहट हो जाती है वह यह नहीं समझ पाते की यह सब लोब और मोह की माया है कभी न कभी उनकी भी मृत्यू होगी जो जैसा कर्म करता है वह उसे भोगना पड़ता है अर्थात उसका अगला जन्म उसी के आधार पर निश्चित किया जाता है पर इस संसार रुपी माया को कोई नहीं समझ पाता जो समझ जाये वही ज्यानी कहलाए इसलिए जब शव को ले जाया जाता है तब राम नाम सत्य है का जब मृतक के लिए नहीं होता बलकि उनके सनहीं जन्म रिष्टेदारों के लिए होता है कि वह समझ सके की मृत्यो अटल है और राम का नाम ही सत्य है